है साथियों एक ऐसे आइलैंड देश की जिसके बारे में मैंने आपको बहुत पहले भी बताया था, सोलोमन आइलैंड। आजकल ये फिर से सुर्खियों में है और सुर्खियों में है तो इस चीज़ पर हमारी टीम ने इतनी ज़्यादा रिसर्च कर ली कि सोलोमन आइलैंड के अंदर जब से अपन ने लास्ट टाइम पढ़ा था, आज से छः महीने पहले पढ़ा था, तब से लेकर अब तक की सारी घटनाएं ढूंढ करके वापस से आपके सामने ला दी हैं। मैंने अपनी टीम से डिस्कशन में इस बात को पाया कि अरे भैया तुमने इतना रिसर्च इस मामले में क्यों कर लिया है? तो उन्होंने कहा सर हमने इसलिए कर लिया है क्योंकि आपने ही कहा था कि जिस प्रकार से इंडिया के लिए मालदीव्स इंपॉर्टेंट हो गया है, उसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया के लिए सोलोमन आइलैंड इंपॉर्टेंट हो गया है। बस इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने ये काम कर लिया। फिर हमें लगा कि चलिए जब हमारे साथी इतने समझदार हो चुके हैं तो इस समझदारी को आप सबसे भी साझा किया जाए। बहुत ही महत्वपूर्ण विषय आज आप डिस्कस करने जा रहे हैं। ये एक ऐसा विषय है जिसे डिस्कशन में आपको सही मायने में ये पता लगेगा कि अगर आपने सही तरीके से इंटरनेशनल रिलेशंस को समझ लिया तो इससे ये फ़र्क ही नहीं पड़ता कि आपका शरीर हाथी के समान रूस जैसा है या सोलोमन आइलैंड की तरह चींटी जैसा है। आपको अपनी अहमियत पता होनी चाहिए। आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। गजब की इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है कि एक ऐसा देश जिसे मैप पर अगर जूम करके ना देखा जाए तो वो दिखाई तक ना दे, उसकी हिम्मत सोचो कि वो अमेरिकी नेवल शिप को, वो ब्रिटिश नेवल शिप को मना कर दिया और तो और दुनिया के देशों से कहा कि सर सॉरी, हमारे आइलैंड पर जहाज मत रोक देना। क्या है पूरी कहानी, आइए देखते हैं। गूगल मैप निकाल लीजिए, नहीं है तो आप अपने पास जो वर्ल्ड मैप लेकर बैठे रहते हैं उसमें जाइए, पैसिफिक ओशियन के अंदर जाइए और थोड़ा करीब से दिखाऊं तो देखिए आपको ये मैप दिख रहा होगा, पैसिफिक ओशन दिख रहा होगा, एशिया दिख रहा होगा, ऑस्ट्रेलिया दिख रहा होगा। इन सब के अंदर हमने यहां पर एक बॉक्स पहनाया है। ये जो बॉक्स पहनाया है ना, यहां सोलोमन आइलैंड है। मैं कह रहा हूं ना, जूम ना किया जाए तो आपको दिखे ना। चलिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूं, आप आइए अब देखिए। एक बार जूम किया तो शायद आपको छींटे छींटे से दिखने लगे, और थोड़ा जूम करता हूं तब जाकर ये दिखने लगेगा। ये ऐसा देश है। अब आई बात समझ में? मतलब एक ऐसा देश जिसको आप वर्ल्ड मैप में एक बार में खोजने में दिक्कत करेंगे, वो देश जिसे दो बार के 2x zoom करने पर देखा जाएगा, वो देश, उसकी स्थिति पता है क्या है? स्थिति यह है जो हेडलाइन बनी है। यरूशलेम पोस्ट लिखता है कि सोलोमन आइलैंड ने बैन कर दिया यूएस नेवी शिप को अपने यहां आने पर। और पता है ये शिकायत कौन कर रहा है? American embassy. American embassy कह रही है यार हमको मना कर दिया यार, गजब बेइज्जती है। हिंदू लिखता है Solomon Island suspend all naval ship visits, कि कोई नहीं आएगा हमारे पास।
एटीट्यूड तो ये वाला होना चाहिए। Solomon Island restrict ship arrival amid concern over security pact. है इज्जत। मैंने आपको मालूम होगा आज से छह महीने पहले भी सोलोमन पढ़ाया था। इसलिए पढ़ाया था कि इस देश के लोग इतने ज्यादा जागृत किस्म के लोग हैं कि उन्होंने अपने यहां की संसद जला दी। क्यों? क्योंकि उस संसद के अंदर जो सरकार थी उसने ताइवान से रिश्ते तोड़ लिए थे। ये आइलैंड नेशन वो है जिसका कभी ताइवान के प्रति समर्थन हुआ करता था। वर्तमान में स्थितियां बदल गई हैं, अब चीन का समर्थन है, लेकिन यहां के लोग इतने अवेयर कि यहां की सरकार ने चीन का समर्थन करके ताइवान से रिश्ते तोड़ लिए, इस आधार पर संसद जला दी थी। जब संसद जलाई थी ना, तब मैंने ये न्यूज पढ़ाई थी आपको। अगर याद आ रहा हो तो ठीक है, अदरवाइज हमारा तो काम यह है कि हम कटिंग निकाल के दिखा देते हैं कि देखो हमने पढ़ाई है, क्योंकि हमने शायद ही कोई इशू दुनिया में ऐसा हो रहा होगा जो हमने डिस्कस ना किया हो, है ना। तो ये न्यूज़ देखिए छह महीने पहले की है, तब जाड़े हुआ करते थे, सर्दियों की बात है, देखो टी शर्ट वी शर्ट पहन रखी है। तो भाई साहब उस समय मैंने पढ़ाया था कि एक मिलियन से कम आबादी वाला देश है, लेकिन इसके लिए चीन और america दोनों लड़ रहे हैं, और लड़ भी छोटे मोटे नहीं रहे हैं भाई साहब। स्थिति यह है कि इनके यहां पर जो भी होता है वो अंतर्राष्ट्रीय समाचार बन जाता है। आप सोचो हम इंडिया में बैठकर इनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो है तो इंटरेस्टिंग ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, क्या है पूरी कहानी आप न्यूज देख लीजिए, केवल इतनी सी। No preference to any specific country, include all countries in the world, सबको मना कर दिया गया है, कोई किसी को प्रेफरेंस हम नहीं दे रहे, कोई नहीं आएगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं साहब, अब हम थोड़ा आगे चलते हैं, सोलोमन आइलैंड के बारे में आपको बता देते हैं। आइलैंड नेशन है, बहुत छोटू सा नेशन है, साउथ वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन में, देख भी लिया आपने। इसकी स्थिति को एक बार आप ध्यान से देख लेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा आपको। ये पैसिफिक ओशियन है, सबको समझ में आता है। पैसिफिक ओशियन के अंदर ये जो ऑस्ट्रेलिया है ना, इस ऑस्ट्रेलिया के बिल्कुल सामने सोलोमन आइलैंड वैसे ही है जैसे इंडिया के सामने मालदीव्स। आज हमारे सामने जो मालदीव, अब जैसे मालदीव्स भी देखो बिना जूम किए दिखाई नहीं पड़ता है, है ना, लेकिन मालदीव्स इंडिया और china दोनों की तरफ से हमेशा पूजा जाता है। इंडिया वाले अपनी तरफ से कुछ भेजते हैं, वहां पर इंडिया आउट का नारे लगते हैं, फिर china वाले अपनी तरफ से वहां कुछ मदद भेज देते हैं। श्रीलंका तो चलो फिर भी दिखाई पड़ता है, बिल्कुल मालदीव वाली स्थिति समझ लो, क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया के बिल्कुल 1200 मील दूर पर है, 2000 किलोमीटर की दूर पर है, और यहां पर ये सोलोमन आइलैंड है। इस सोलोमन आइलैंड पर यहां से china वाले, यहां से ऑस्ट्रेलिया वाले और उधर की तरफ से america वाले पूरे टाइम नजर रखे हुए हैं। पानी में इसकी लोकेशन ठीक ठाक जगह पर है। ये ऐसी जगह पर जगह है कि ऑस्ट्रेलिया ने इनके साथ में दोस्ती करके ये कह रखा था कि कल को अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो मैं अपनी सेना भेजकर आपको बचाऊंगा। सोलोमन ने कहा सुनो, हमको आपकी मदद नहीं चाहिए। इनके साथ सिक्योरिटी पैक्ट ही तोड़ दिया कि हमको नहीं चाहिए इस मदद, हमारे पास सारी मदद है, क्योंकि हमें अपनी वैल्यू पता चल गई है कि हम धरती पर हैं कहां। भाई साहब इसने ये हालत कर दी है कि ये america के जहाजों को मना कर देता है और कंप्लेन america करता है कि साहब हमको मना कर दी।
ये ऐसा देश जिसमें नौ सौ बानवे छोटे-छोटे आइलैंड हैं, जिनमें एक सौ सैंतालीस आइलैंड पर ही लोग रह पाते हैं। एक ऐसा देश जिसको उन्नीस सौ अठहत्तर में आज़ादी मिली है। एक ऐसा देश जहां पर कि बहुत ही मिनिमम छोटे-छोटे गांवों में लोग रहते हैं। नब्बे परसेंट, पचानवे परसेंट लोग यहाँ के क्रिश्चियन हैं। सोलोमन के अंदर एक वॉल्केनिक आइलैंड जैसी स्थिति पर यह बसा हुआ देश है। ऐसा देश, इसकी इतनी हालत गजब है कि यहां पर आप न्यूज देख सकते हैं कि US ship unable to get Solomon Island permission to dock से वाशिंगटन। america खुद शिकायत कर रहा है कि भाई साहब हमको उतरने की परमिशन नहीं दे रहा है, यानी कि हमारे जहाज को ये उतरने की परमिशन नहीं दे रहा है, यानी कि रुकने की परमिशन नहीं दे रहा है। तीस अगस्त की न्यूज है, Solomon Island suspend all naval visit, ये america की शिकायत है, ये सोलोमन आइलैंड है। तो अब आपको ये बात समझने में ज़्यादा देर नहीं आई होगी, क्योंकि अब आप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में बहुत तेज जन-, जानकार हो गए हैं। आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा कि असल में किसका प्रभाव पड़ रहा है, अर्थात किसकी कृपा है जिसकी वजह से ये इनकार कर रहा है। तो अब मैं आपको कृपा के बारे में भी बात बताता हूं। देखिए साथियों, पॉइंट कुछ इस प्रकार से है कि जो सोलोमन आइलैंड है ना, ये ना केवल इसलिए कि इसकी लोकेशन शानदार है, बल्कि फिशिंग के लिए भी बहुत ज्यादा जाना जाता है। और साथियों आपको मालूम होगा क्वाड समिट के अंदर बाइडेन और जब ये सब लोग मिले थे, भारत की तरफ से, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सब लोग गए थे, इन्होंने चर्चा की थी कि पैसिफिक ओशन के अंदर जो इलीगल फिशिंग होती है ना, मछली पकड़ने की जो कार्रवाई होती है, उन पर सख्त कानून बनाए जाने चाहिए। america और ब्रिटेन क्या करते हैं कि समुद्र के अंदर जो इलीगल फिशिंग कर रहे हैं, देखिए क्या है, china दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा आबादी रखने वाला देश अगर है तो ऐसी स्थिति में वहां के लोगों के भोजन के लिए मसाला खाने पीने का सामान भी चाहिए, वो खाने पीने के लिए मछलियों पर डिपेंडेंट है और मछली पकड़ने के लिए उसके जहाज दुनिया भर के सभी समुद्रों में घूमते रहते हैं, यानी पैसिफिक ओशन तो पूरा ट्रॉलर्स के साथ घूमते रहते हैं। उनकी कंप्लेंट बहुत से देशों ने की है। सोलोमन आइलैंड के आसपास के क्षेत्रों में या फिर ऑस्ट्रेलिया के आसपास के क्षेत्रों में वो ना जाएं, इसके लिए पानी की सुरक्षा करते हैं। कौन? अमेरिकी जहाज और ब्रिटेन के जहाज। तो यहां पर आप इन दोनों को देख सकते हैं कि ये इलीगल फिशिंग से बचाने के लिए यूएस का ओलिवर हेनरी नामक जो जहाज है वो यहां पर घूम रहा था। कहां घूम रहा था? सोलोमन के आसपास। सोलोमन की कैपिटल है होनियारा, वो वहां पर अपना तेल भराने के लिए वापस आ रहा था, भाई ने इजाजत नहीं दी। ऐसी स्थिति में वो जहाज बगल में ही स्थित एक और देश जिसका नाम पपुआ न्यू गिनिया है, वहां चला गया तेल भराने के लिए। ऐसे ही ऐसे ही ब्रिटेन का एक जहाज जिसका नाम है एच एम एस स्पे, वो भी रुकना चाह रहा था, लेकिन वो भी काम करना क्या चाह रहा था, इलीगल फिशिंग से बाहर निकालने के लिए सोलोमन की रखवाली करने आया था, उसको भी भगा दिया गया, यानी रुकने की परमिशन नहीं दी गई। अब ये चिंता की बात तो है, चिंता की बात क्यों है वो अब आपको समझ में आ गया कि सोलोमन की गवर्नमेंट से पूछा गया कि सर आपने ऐसा किया क्या, आपने america वालों को परमिशन नहीं दी। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, कम्युनिकेशन गैप है। कम्युनिकेशन गैप का मतलब हम तो कोशिश कर रहे थे, हमने तो कोशिश की थी उनको परमिशन देने की, लेकिन तब तक वो लोग चले गए। तो भाई साहब आपने कितनी देर इंतजार करवाया? बोले यार वो आए थे, हमारा थोड़ा सा समय लग गया डिसीजन लेने में, वो लोग चले गए, फिर हमने अपनी तरफ से परमिशन दी। सोलोमन का अखबार है सोलोमन टाइम्स, उसमें उसके प्रधानमंत्री सोगरेव कहते हैं कि हमने अपने यहां पर मतलब delay in approval preventing naval boats from docking, हमने थोड़ा डिले कर दिया था, अब वो रुके नहीं और वो चले गए और हमें खामखा ही बदनाम कर रहे हैं। उन्होंने बाकायदा अपना इंटरव्यू देते हुए कहा कि हम तो परमिशन देने की सोच रहे थे, लेकिन वो लोग हमको बिना कहे निकल लिए साहब। अब अच्छी सब बात है, सबको समझ में आ गया कि क्या है। अब कहानी के पीछे कोई और भी है, बस उसका कोई नाम नहीं ले रहा है। america बस इतना चाहता है कि तुम तो केवल नाम लो, फिर तो बैटलफील्ड हम अपने आप बना लेंगे। अब नाम लेने वाले के पीछे की कहानी कौन है? तो साहब वो है china. china पिक्चर में कैसे एंट्री किया? china पिक्चर में ऐसे एंट्री किया साहब कि सोलोमन जो है ना, इसको ऑस्ट्रेलिया का बहुत सारा आशीर्वाद प्राप्त था। सोलोमन ने कहा नहीं यार, हमको china के साथ ही जाना है। भाई साहब सोलोमन के ये प्रधानमंत्री जो हैं ये उठ करके china की यात्रा पर निकल रहे हैं। china ने इनसे कहा देखिए हम आपकी सारी मदद करेंगे, लेकिन आप उन देशों में से एक हो जो ताइवान को इंडिपेंडेंट कंट्री के रूप में मान्यता देते हो। अगर आप हमारे साथ में काम करना चाहते हो तो हम आपके साथ में लैंडमार्क सिक्योरिटी पैक्ट साइन करने को तैयार हैं। साथियों वर्ष 2022 के अंदर ही अप्रैल में इन्होंने लैंडमार्क सिक्योरिटी पैक्ट साइन कर लिया china के साथ। कंडीशन ये थी कि आपको ताइवान को परमिशन नहीं देनी होगी, और साथियों हुआ भी यही। इन्होंने यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं मनीषा सोगरेव, इन्होंने वहां पर परमिशन के रूप में कहा कि सर हम ताइवान को एज ए कंट्री मान्यता देना बंद कर देंगे, आप हमको कुछ पैसा देहली देने की कृपा करें। कितना पैसा लोगे? आप जानकर आश्चर्य कर जाएंगे, इतना पैसा लिया इन्होंने जितने में पूरा पाकिस्तान दो बार बन जाता। भाई साहब हंड्रेड बिलियन डॉलर, मैं आपको दिखाऊंगा सारे फिगर। तो सोलोमन के जो प्रधानमंत्री हैं ये यहां पर जाते हैं और जाकर के साथियों क्या करते हैं, इन्होंने यहां पर, मैं कहा गई वो न्यूज दिखाता हूं, पार्लियामेंट की बिल्डिंग क्यों फूकी गई, इसके पीछे का कारण क्या था कि इन्होंने ताइवान को, हां देखिए, China offer development fund for Solomon Island, और कहा कि यदि तुम ताइवान गवर्नमेंट के साथ दोस्ती तोड़ दोगे तो हम तुमको फंड देने की कृपा करेंगे। हुआ भी यही, ताइवान ने सोलोमन को खूब धमकाया कि अगर तुम china के साथ गए तो तुम डेट ट्रैप में फंस जाओगे, तुम ऋण जाल में फंस जाओगे। सोलोमन एक ना सुना, और साथियों सोलोमन ने ताइवान के साथ अपने डिप्लोमेटिक संबंध 2019 के अंदर ही तोड़ दिए, और परिणाम ये निकला साथियों कि इन दोनों के बीच में बढ़िया दोस्ती हुई। दोस्ती का परिणाम आप यहां पर देख सकते हैं कि सोलोमन आइलैंड को china के द्वारा 100 बिलियन डॉलर का लोन असिस्टेंस दिया गया। साथियों 60 बिलियन डॉलर का लोन तो पाकिस्तान चुका नहीं पा रहा है, ये 100 बिलियन डॉलर का लोन ले लिया। आप सोच कर देखिए, इतने में तो पूरा की पूरा सोलोमन दो बार बिक जाएगा। अब सवाल ये बनता है कि इतना पैसा ले लिया है तो अल्टीमेटली ये चाहता क्या है? तो असल में ये चाहता क्या है china? यहां पर china बनाना चाहता है अपना पूरी तरह से नेवल बेस। अब ये जब नेवल बेस बनाना चाहता है तो china इसको बार बार, america इसको बार बार मना कर रहा है। आप देखिए यहां पर वाशिंगटन ग्लोबल टाइम्स लिखता है, Pointing fingers at China over Solomon Island suspension of foreign navies visit show Washington deep insecurity. US warn Pacific Island for struggle against coercive regime. यहां पर प्रधानमंत्री ने कहा कि हम किसी भी प्रकार से अपनी जगह का गलत उपयोग नहीं होने देंगे और मिलिट्री बेस यहां पर बनाया जा सकता है, इसलिए तुमको पैसा दिया गया है। दुनिया के देश इनको यही बात समझा रहे हैं। लेकिन साहब पैसा जो है वो अच्छे अच्छों की आंखें मूंद देता है। सोलोमन के साथ यही हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय रूप से एक छोटा सा देश इतना महत्वपूर्ण हो जाएगा ये किसी ने सोचा नहीं था, लेकिन वर्तमान टाइम पर जो यहां पर चल रहा है वो निश्चित ही बहुत सारे लोगों को डाइजेस्ट होने वाला तो नहीं है। मैंने भी दुनिया का एक देश का महत्व आपको समझाया, उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सभी साथियों के साथ इसे जरूर साझा करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। यदि आपको जानकारी पसंद आई हो तो सभी साथियों के साथ में इसे शेयर करें। सेशन पसंद आया हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सभी साथियों के साथ इस घटना को शेयर करें। यदि आप चाहते हैं Unacademy का लाइट फेस्टिवल यूज करना तो Unacademy पर आपको 50 full length test SSA category में मात्र 399 रुपीस में ऑफर किए जा रहे हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज साथियों, 5 सितंबर टीचर्स डे के दिन शाम 6 बजे Unacademy 1 के नाम से बिगिनिंग होने जा रही है एक लर्निंग पॉसिबिलिटी की एक डिफरेंट चीज जो आपको उसी दिन हम आपको बताएंगे। बस आप इंतजार करें कि शाम पांच तारीख पा, पांच तारीख की शाम 6 बजे ऐसा क्या होने वाला है, क्योंकि Unacademy आपके लिए कुछ नया प्लान कर रहा है, कोई ऐसी चीज जो कि आपके नॉलेज एनहांसमेंट में बहुत ज्यादा योगदान देगी। यदि आप यूपीएससी के स्टूडेंट हैं तो तैयारी कर सकते हैं Unacademy के टॉप एडुकेटर्स से बने हुए बैचेस, जिसमें कि आप लोगों को पूरी तरह से फ्लेक्सिबिलिटी कोर्स चेंज करने की मिलती है, अनलिमिटेड व्यू ऑफ लेक्चर मिलते हैं, डेडिकेटेड डाउट डिस्कशन क्लासेस मिलती हैं, प्रिंटेड कॉम्प्रिहेंसिव क्लास नोट्स मिलते हैं, एंड टू एंड प्रिपरेशन होती है, लाइव मेंटरशिप मिलता है, डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मिलती है। ये सारी सुविधाएं आपको उपलब्ध हो जाती हैं Unacademy के कोर्सेज में। Unacademy के कोर्सेज अब 0% इंटरेस्ट रेट के साथ भी अवेलेबल हैं। ईएमआई ऑप्शंस का लाभ आप ले सकते हैं। हमारी टेक्निकल टीम से सपोर्ट के लिए आप seven eight seven eight one five triple eight two पर कॉल भी कर सकते हैं। आपका समय शुभ हो। धन्यवाद।